एवरीवन, आज हम देखेंगे कि किसी भी Plugin को adobe photoshop में कैसे इंस्टॉल करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे pexels डॉट कॉम। ये ऐसी वेबसाइट है जहाँ पर हम लोग रॉयल्टी फ्री इमेजेस को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर कुछ भी टाइप करते हैं तो उससे रिलेटेड इमेजेस यहाँ पर आपको दिखाई देती है और आप फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ से रॉयल्टी फ्री इमेजेस डाउनलोड कर सकते हैं। पर किसी भी इमेजेस डाउनलोड करने के साथ साथ आपको वेबसाइट पे जाना होता है जहाँ से आप इमेजेस डाउनलोड करते हैं। पर यदि आप ऐसा चाहते हैं कि photoshop में ही इसका Plugin हम लोग इंस्टॉल करें और आपको वेबसाइट पे आने की ज़रूरत ना हो, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले पिक्सल्स वेबसाइट के होम स्क्रीन पे हैं आप, आप एक्सप्लोर में जाएंगे। जैसे आप एक्सप्लोर में जाएंगे आपको सबसे नीचे आना है, बिल्कुल बॉटम में, जहाँ पर आपको other app, other plugins and apps यहाँ पर दिखाई देगा। जस्ट आप उसको इस पर क्लिक करना है, आप आ जाएंगे प्लगइन्स के ऐप पेज पे, और जहाँ पर आप मोबाइल फ़ोन पे भी आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं, या फिर आप क्रोम में इंस्टॉल कर सकते हैं, या फिर photoshop में डायरेक्टली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो जब आप photoshop में इंस्टॉल करना होगा तो आप लर्न मोर पे क्लिक करेंगे और आप आ जाएंगे adobe photoshop के Plugin पेज पे। यहाँ से आप इस Plugin को डाउनलोड कर लीजिए। जैसे ही आप डाउनलोड कर लेंगे, जैसे ही आप डाउनलोड कर लेंगे, यहाँ पर two point twenty two point zero higher version पे ये कंपेटेबल है। और उसके बाद जब आप photoshop को ओपन करेंगे तब आप देखेंगे Plugin सेक्शन में पिक्सल अकाउंट यहाँ पर हो गया है। पर उसके लिए आपको लॉगिन करना ज़रूरी है, साइन अप करना ज़रूरी है। तो जब मैं इस पिक्सल्स पे क्लिक करता हूँ तो मेरे पास यहाँ पर एक पैनल और ओपन होता है, पिक्सल पैनल, जो कि Plugin पैनल है। और मैं यहाँ जो भी इमेज सर्च करूँगा, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर एप्पल सर्च कर रहा हूँ, और जैसे ही मैं सर्च करूँ तो एप्पल से रिलेटेड जितने भी इमेजेस होंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं। ऑलराइट, तो ये सब इमेजेस रॉयल्टी फ्री इमेजेस हैं जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैं किसी भी एक इमेज पे क्लिक करता हूँ और उसे डाउनलोड कर सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इस इमेज को डाउनलोड करना चाहता हूँ तो जस्ट क्लिक and यहाँ पर आप देखेंगे प्लेसिंग इमेज, तो adobe photoshop में तुरंत ये ओपन हो जाएगा और आप इसे यूज़ कर सकते हैं। So thank you for watching this video.